आज हम लोग मैत का थेरो नॉम्बर बन करें के चप्टर नॉम्बर नाइन का इसका हब कुछ तो गिवन है फिर्स्ट अफॉल A, B, and C are 3 नॉन कुलिनियर पॉइंट्स इन अपने तो प्रूव है 1 and only 1 सेकल के इन पास तो 3 नॉन कुलिनियर पॉइंट्स A, B, C वो कहरा है कि तो 3 नॉन कुलिनियर पॉइंट्स A, B, and C वो एक ही सेंटर से पास कर सकते हैं जो O है इसका हमने C to O जोइन किया है वे दोटेल लाइन A to O and B to O जोइन जोइन A with B and B with C जोइन A with B and B with C जो D, F ननिकि और E, H, K are not parallel and they intersect each other at point O जोइन A, B, and C with point O okay state point every point on D, F is equidistant from A and B जो D, F है D इसे लिएकर F तक जो every point है A and B वो आपसे ने equidistant है यानिकि this point and this part and this part is equal to each other it means O, A, मजे साइट O, A is equals to मजे साइट O, B मजे साइट O, A is equals to मजे साइट O, B okay जैसे कि बता इसी से ना O, B O, B जो है वो O, C के इकवल होगा यानिकि this part and this part are become equal to each other and this is always यह तभी possible होता है जब हम लोग income midpoint लेते हैं for example, हम लोग 3 cm की लाइन लगा लेते हैं या 4 का half 2 होता है तो हमने 4 cm की लाइन लेते हैं तो obvious इसका half 2 होगा यहां पर 2 cm होगा यहां पर 2 cm होगा यह एकवल पार्ट पर डिवाइड होगा इससे हम कहते हैं कि हमने इसको equidistant कर दिया बाकि इसी तरह है कि O is the only point common to this जो जो O है common कि हम पर 4 point है यहां पर उसना रवजा दिया price factor है construction में हमने बताया था है using A1 & 2 equation को use करते हैं O A, O B & O C become equal to each other these 3 However, there is no such point O and this is a lie So, इसकी diagram देखते हैं कि इसकी diagram कैसे बनानी है हम लोगों को क्या चाहिए एक compass चाहिए है Scale Pen & Marker सबसे पहले आपने compass को थोड़ा से खोलना है जितने आपकी मरजी ही बट थोड़ा खोलना है वहना जादा बड़ा आर्क बन जाएगी तो मैंने इतना खोली है अब इसको हम एक point पे रखेंगे और आपन मैं इस point पे रखेंगे और यहां पे हमने इस तरह half आर्क बनानी है Remember that कि यह half होगी तो यह हमने आर्क लगा दिया इसके बाद मैंने इस point पे रखे आर्क लगाई थी इस point पे ने prominent कर दिया था पहले इस point आपने prominent कर दिया था पहले है यह को नाम दे दिया हमने अब हमने यहां पर two court बनाने है ठीक है लेकिन एक जो court है मैंने first court straight होना चाहिए और एक court हमने उसके बाद में थोड़ा बनाना है ठीक है तो पहले हमने straight court बनाना है बट हमने यहाद रखता है कि जितने cm का हम यहाँ पर court बनाएंगे उतरे ही cm का हम यहाँ पर court बनाएंगे इट मेंज दे ओल रखता है बट यह मैंबर दैट के विल बी ओलवी सट्रेट टीक है यह हमेशा स्ट्रेट बनाना चाहिए थोड़ा सभी टेरा निकरना आपने बनाना चाहिए ते मैंने मितने cm का बना लें तो यह मैंने इदेर भी 3 cm बिना दिया दोने तरफ सेंजी सेंटीमेटर कोड़े जहां से एंड वा तो इसे लाग़े से मैंने 3 cm बिना दिया अब हम एक पॉइंट लेना है 3 cm का हाफ क्या होता है 1.5 cm जिसका हाफ लेंगे और वहां पर पाइप बिता दूंगी और जितना 1.5 2 cm चाहिए नहीं सेड़ फूसकर यह मैंने 2 cm 1.5 cm से नहींगे अशनी से लेंगे जोए तो इन जोइन के सबसेग ख्राइए बिना तो इन दोन्हें के सब abuse पास करना चाहिए आपको सरकर से बन रहा है या नहीं बन रहा है इसकीक लिए लिए बन रहें, इक निशान यह भी है कि अगर आपके यह निशानगे बिलक्र बिलक्र स्ट्रेट पास कर रहे, फिलकिल रहे इसके पार में, जहां से उपर Car, इसके बेडेर कहए, पहले हैं बिदे डोटर लाइन जोई दिया आप देखते हैं कि यह एकवल लग रहे है पार्स में तेक है इस तरह हमने इन तीनों के टर्मिनल्स को दोटर लाइन से थे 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 तरह थे थे था तेक है अब इंको नाम देटेते हैं A B & C अगी हैं हम इन बुक के कारन देए के तीक है so easy easy very easy theorem number 9.1 the diagram it's very easy you have to practice a lot but it's very easy okay so take care laugh is in make sure to watch full video inshallah i will upload another videos of this kind of things and inshallah love is make sure to like subscribe and share my channel